हेलो स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे हैं अपना चैप्टर एट मानव स्वास्थ्य एवं रोग, जिसमें हम सारे रोगों के बारे में पढ़ चुके थे और हम पढ़ रहे थे अपना जो हमारा टॉपिक चल रहा है वो था प्रतिरक्षा, यानी कि इम्यूनिटी। तो प्रतिरक्षा में हमने जाना था कि जो प्रतिरक्षा होती है वो दो तरह की होती है, टू टाइप्स होती है, सहज प्रतिरक्षा इनेट इम्यूनिटी और दूसरी उपार्जित प्रतिरक्षा एक्वायर्ड इम्यूनिटी। तो ये जो सहज प्रतिरक्षा होती है ये आनुवांशिक होती है, यानी कि इंसान की बॉडी में से पहले ही इतनी इम्यूनिटी होती है कि वो किसी भी रोग के अगेंस्ट उसको लड़ सके या फिर किसी भी रोग को ख़त्म करने की क्षमता उसके अंदर होती है। दूसरी थी उपार्जित प्रतिरक्षा एक्वायर्ड इम्यूनिटी, जो कि मेडिकेशन द्वारा, टीकाकरण द्वारा और एंटीबॉडीज़ के द्वारा मनुष्य में दी जाती है, यानी कि बाहर से जो शरीर के अंदर पहुंचाई जाती है एंटीबॉडीज़, उसको बोलते हैं उपार्जित प्रतिरक्षा। तो इनके बारे में हमने जाना था। सहज प्रतिरक्षा में हमने जाना कि जो सहज प्रतिरक्षा थी वो तीन तरह की थी, एक तो शारीरिक अवरोध, दूसरा कायिकीय अवरोध, कोशिकीय अवरोध, साइटोकाइन अवरोध और प्रदाह अवरोध। उसके बाद जो उपार्जित प्रतिरक्षा थी, उपार्जित प्रतिरक्षा में हमने क्या देखा था कि उसमें उसकी विशिष्टता थी। विशिष्टता क्या थी उसकी कि जो उपार्जित प्रतिरक्षा होती है वो विशिष्ट होती है क्योंकि ये प्रत्येक रोगजनक को पहचान सकती है और प्रत्येक रोगजनक के लिए एक विशिष्ट होती है, यानी कि बहुत ज़्यादा अलग होती हैं प्रत्येक रोगजनक के लिए, यानी कि उसको ख़त्म करने की क्षमता इनके अंदर होती है। ये क्या करती हैं, स्वयं और दूसरों के बीच पहचान कर लेती हैं, यानी कि अगर कोई वायरस अगर बॉडी में घुस जाए तो ये पहचान कर लेती हैं कि ये वायरस बाहर से बॉडी में आया हुआ है, तो ये बाहरी सूक्ष्मजीव और अणुओं या फिर शारीरिक कोशिका और अन्य अणुओं को पहचान कर उनमें विभेद करती है। तो उपार्जित प्रतिरक्षा तंत्र जो थे उनमें दो तरीके की कोशिकाएं पाई जा रही थी, एक थी लिम्फोसाइट्स। लिम्फोसाइट्स में मुख्य कोशिकाएं पाई गई थी बी लिम्फोसाइट्स और टी लिम्फोसाइट्स। तो बी लिम्फोसाइट्स के बारे में हम पढ़ चुके थे कि बी लिम्फोसाइट्स क्या होती हैं, कि बी और टी लिम्फोसाइट्स का निर्माण वंश कोशिकाओं यानी कि स्टेम सेल व हिमो साइटोब्लास्ट से भ्रूण के यकृत में वयस्क के अस्थि मज्जा में होता है। और ये जो बी लिम्फोसाइट्स होती हैं एंटीबॉडी माध्यमिक प्रतिरक्षा तंत्र बनाती हैं और टी लिम्फोसाइट कोशिका माध्यमिक प्रतिरक्षा तंत्र बनाती है। तो आज जो हम पढ़ेंगे वो यही पढ़ेंगे कि टी लिम्फोसाइट जो बनाती है माध्यमिक प्रतिरक्षा तंत्र, उसके बारे में हम आज जानेंगे। ये जो बी लिम्फोसाइट्स थी इनका कार्य क्या था कि ये जो होती हैं ये ये तंत्र शरीर में प्रवेश किए हुए हानिकारक रसायनों, जीवाणु, विषाणुओं आदि से रक्षा करती हैं ये। और जब कोई एंटीजन बी कोशिकाओं की सतह से जुड़ता है तो ये बी कोशिकाएं सक्रिय होकर उनका विभाजन कर देती हैं, जिससे दो बी कोशिकाएं बनती हैं। इनमें से एक प्लाज्मा बी कोशिका और दूसरी स्मृति बी कोशिका। तो ये जो प्लाज्मा बी कोशिका होती है एंटीबॉडी बनाने की फैक्ट्री होती है, और ये एंटीजन जो होता है इसमें जो एंटीबॉडी बनती है उसमें जो एंटीजन एंटीबॉडी से जुड़कर एंटीजन एंटीबॉडी जटिल यानी कॉम्प्लेक्स का निर्माण करते हैं ये।
अब एंटीबॉडीज़ क्या होती हैं? प्रतिरक्षी इम्यूनिटी, यानी कि प्रत्येक एंटीबॉडी चार पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला की बनी हुई होती है हमारी, जिनमें दो बड़ी श्रृंखला हैवी चेन कहलाती है, दो छोटी लाइट चेन कहलाती है। एंटीबॉडी जो होती है वो प्रोटीन इम्यूनोग्लोबुलिन नामक ग्लोबुलर प्रोटीन होता है। इनमें पांच प्रकार के IgA, IgD, IgE, IgM, IgG बांटे जाते हैं एंटीबॉडीज़। तो आईजीए जो होती है वो हमारे बॉडी में स्रावित होने वाले समस्त पदार्थों जैसे श्लेष्म पदार्थों का श्रवण करती है या फिर माता के दूध में आईजीए पाई जाती है। ये एंटीबॉडी माता के दूध में पाई जाती है। ये जो आईजीए होती है क्या होती है? श्वसन या खाने द्वारा हमारे शरीर में प्रवेश करने वाले रोगाणुओं को निष्क्रिय करती है। अब आती है आईजीडी। आईजीडी क्या करती है? बी लिम्फोसाइट्स कोशिकाओं को सक्रिय करता है और विषैले पदार्थ और एलर्जन के विरुद्ध ये कार्य करते हैं आईजीडी। और ये आईजीई कोशिकाओं के संपर्क में आ जाते हैं और उनके साथ मिलकर एलर्जन जो होता है उसको नष्ट करने का काम करते हैं। अब आती है आईजीजी। आईजीजी हमारे शरीर में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली एंटीबॉडी, यानी कि 75% हमारी बॉडी में अगर कोई एंटीबॉडी पाई जाती है तो वो होती है आईजीजी और ये विषैले पदार्थों से हमारी रक्षा करती है। अब आती है आईजीएम। आईजीएम क्या करती है? सबसे कम मात्रा में हमारी बॉडी में पाई जाती है और ये संक्रमण वाले स्थान पर पहुंचती है और आईजीजी को बढ़ावा देती है जिससे कि वो संक्रमण को नष्ट कर सके। तो ये थी सारी एंटीबॉडीज। अब जानते हैं हम, अब आती है हमारी कोशिका माध्यमिक प्रतिरक्षा तंत्र, यानी कि सेल मेडिकेटेड इम्यून सिस्टम और सीएमआईएस। ये जो सीएमआईएस होता है इसको बोलते हैं सेल मीडिएटेड इम्यून सिस्टम। ये क्या होती है? जो टी लिम्फोसाइट्स होती हैं वो हमारी सीएमआईएस को बनाती हैं, यानी कि जो टी लिम्फोसाइट्स होती हैं वो सेल मीडिएटेड इम्यून सिस्टम को बनाती हैं। और इसमें काम क्या होता है कि ये जो होती है प्रतिरक्षा तंत्र शरीर में पहुंचे जीवाणु, विषाणु व कवक आदि के विरुद्ध कार्य करती है और बाह्य कारकों के संपर्क में आते ही टी लिम्फोसाइट विभाजित होकर अपने समान चार प्रकार की कोशिकाएं बनाती है। चारों कोशिकाएं क्रियात्मक रूप से भिन्न होती हैं। यानी कि टी लिम्फोसाइट का कार्य क्या होता है कि ये हमारे जैसे ही हमारे शरीर में कोई भी जीवाणु, विषाणु ये सारी चीज़ें अगर हमारी बॉडी में एंटर करती हैं तो उनके विरुद्ध ये कार्य करना शुरू कर देंगे और कार्य शुरू करेंगी तो फिर क्या करेंगी ये कि चार कोशिकाओं में विभाजित हो जाएंगी और ये चारों कोशिकाएं होती हैं ये अलग-अलग काम करती हैं। तो चार कोशिकाएं कौन-कौन सी हैं वो? तो सबसे पहले आती है घातक टी लिम्फोसाइट्स यानी कि किलर टी सेल, तो उसके बाद सहायक T lymphocytes helper T cell, फिर दबाने वाली T lymphocytes suppressor T cell, उसके बाद स्मृति T lymphocytes memory T cell.
ये जो घातक टी लिम्फोसाइट्स होती हैं, इनका कार्य क्या होता है कि ये संक्रमण वाले स्थान पर पहुंचकर परफोरिन नामक पदार्थ स्रावित करती हैं, जो सूक्ष्म जीवों के शरीर पर छिद्र बना देता है और जिससे वो नष्ट हो जाते हैं। यानी कि टी लिम्फोसाइट्स का कार्य ये है कि जहाँ भी अगर संक्रमण फैला हुआ है वहाँ ये पहुँच जाएँगी और वहाँ पे परफोरिन नामक पदार्थ को श्रवण करेंगी वहाँ पे उसका, यानी कि रिलीज करेंगी परफो परफोरिन नामक पदार्थ, और जो सूक्ष्म जीव हमारी बॉडी के अंदर एंटर हो चुका है उसके शरीर पर छिद्र बना देती है और जिससे वो नष्ट हो जाता है। तो ये एंटीबॉडी का काम हो गया। और ये क्या करती है कि घातक टी लिम्फोसाइट्स जो होती हैं ये एचआईवी द्वारा प्रभावित सहायक टी कोशिका व कैंसर द्वारा प्रभावित सहायक टी कोशिका को नष्ट करती हैं। ये जो कैंसर होता है और ये जो एचआईवी होता है, ये सबसे पहले जो अटैक करता है ये सहायक टी कोशिकाओं पे करता है। अगर ये सहायक टी कोशिकाओं को नष्ट करने का काम करती है, जैसे ही हमारी बॉडी से सहायक टी कोशिकाएं नष्ट होनी शुरू हो जाएंगी वैसे ही एंटीबॉडी बननी बंद हो जाएंगी। यानी कि जो हमारी बॉडी में जो एंटीबॉडीज़ बनती हैं वो बंद हो जाएंगी और जो एचआईवी वायरस होता है वो हमारी बॉडी में फैलना शुरू हो जाएगा। और ये जो ये लिम्फोसाइट्स होती हैं ये क्या सोचेंगी कि जो हमारी बॉडी में जो वायरस आया है ये वो वो ही एंटीबॉडीज़ है जो हमारी बॉडी के अंदर बनी हुई है पहले से ही, और वो हम इस तरीके से हमारी पूरी बॉडी में जितनी भी एंटीबॉडीज़ होती हैं सबको ये नष्ट कर देती है एक तरीके से। अब आती है सहायक टी लिम्फोसाइट। तो सहायक टी लिम्फोसाइट क्या होती हैं? सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली टी लिम्फोसाइट्स हैं। सहायक टी कोशिकाएं सबसे ज़्यादा पाई जाती हैं, तभी एचआईवी और कैंसर कोशिकाएं जो होती हैं वो इनको नष्ट करती हैं। कि इन्हें नष्ट कर दिया तो बॉडी का क्या हो जाएगा, उनके ऊपर अपना कंट्रोल हो जाएगा और वो पूरे शरीर में अच्छे से फैल सकती हैं। सहायक टी लिम्फोसाइट्स बी लिम्फोसाइट को एंटीबॉडी बनाने को प्रेरित करती हैं। जो सहायक टी लिम्फोसाइट्स होती हैं ये बी लिम्फोसाइट्स को एंटीबॉडी बनाने को प्रेरित करती हैं और जो टी लिम्फोसाइट्स होती हैं घातक टी कोशिकाओं को भी उत्प्रेरित करती हैं, जिससे वे सक्रिय होकर सूक्ष्म जीवों को नष्ट कर देती हैं। यानी कि सहायक टी कोशिकाएं सबसे ज़्यादा हमारी बॉडी के अंदर पाई जाती हैं। दूसरा, ये सहायक टी लिम्फोसाइट्स बी लिम्फोसाइट्स को एंटीबॉडी बनाने के लिए भी प्रेरित करती हैं और टी लिम्फोसाइट्स क्या करती हैं, घातक टी कोशिकाओं को उत्प्रेरित करती है, जिससे वे सक्रिय होकर सूक्ष्म जीवों को नष्ट कर दें। उसके बाद आती है दबाने वाली टी कोशिका, यानी कि दबाने वाले लिम्फोसाइट्स। अब ये दबाने वाले लिम्फोसाइट्स का काम क्या है कि ये टी व बी लिम्फोसाइट को उस समय प्रभावित या दबाने का काम करती हैं जब शरीर में बाह्य कारकों से उत्पन्न संक्रमण नियंत्रित होता है।
जो दबाने वाली टी कोशिकाएँ होती है, क्या करती हैं कि ये टी और बी लिम्फोसाइट को उस समय प्रभावित या दबाने का काम करती हैं ये तो शरीर में बाह्य कारकों से उत्पन्न संक्रमण नियंत्रित होता है। अब आती है स्मृति टी लिम्फोसाइट्स। स्मृति टी लिम्फोसाइट का कार्य क्या होता है कि ये सबसे संवेदनशील लिम्फोसाइट्स हैं और यदि किसी रोगजनक का आक्रमण पहले ही हो चुका है कभी, तो फिर अगर वो दोबारा आक्रमण करता है हमारी बॉडी पर, तो स्मृति टी कोशिकाएँ शरीर में पहले हुए आक्रमण को याद रखती हैं। यानी कि ये स्मृति टी कोशिकाएँ जो होती हैं ये क्या करती हैं, अगर कोई वायरस हमारी बॉडी में पहले आ चुका है, अगर वो फिर दोबारा से हमारी बॉडी में आता है तो ये पहले आए हुए वायरस को याद रखती हैं कि ये हमारी बॉडी में पहले आ चुका है और ये उसको नष्ट कर देती हैं। फिर स्मृति टी लिम्फोसाइट्स का कार्य ये होता है, यानी कि पहचान करने में किसी भी वायरस की। अब आता है सक्रिय, ये जो होती है दो टू टाइप्स की होती है, सक्रिय प्रतिरक्षा तंत्र एक्टिव इम्यून सिस्टम और दूसरा निष्क्रिय प्रतिरक्षा तंत्र इनएक्टिव इम्यून सिस्टम। ये जो सक्रिय प्रतिरक्षा तंत्र होता है इसका काम क्या होता है कि जब परपोषी होस्ट कोई, जैसे कि हम हम होस्ट ही हैं, कोई भी वायरस हमें अपना होस्ट बनाता है, जब परपोषी प्रतिजनों का सामना करता है, प्रतिजन यानी कि रोगजनक का सामना करता है, तो उसके शरीर में एंटीबॉडी बनती है और प्रतिजन जो होता है वो मृत या जीवित रोगाणु या अन्य पदार्थ हो सकते हैं, यानी कि रोगजनक जो है वो जिंदा भी हो सकता है, वो मृत भी हो सकता है। तो इस प्रकार की प्रतिरक्षा को सक्रिय प्रतिरक्षा कहते हैं। यानी कि जब परपोषी जो रोगजनक का सामना करता है तो उसके शरीर में एंटीबॉडी बनती है और जो रोगजनक होता है वो मृत या जीवित रोगाणु या अन्य पदार्थ हो सकता है, इसको बोलते हैं सक्रिय प्रतिरक्षा तंत्र। उसके बाद आता है निष्क्रिय प्रतिरक्षा तंत्र। तो निष्क्रिय प्रतिरक्षा तंत्र क्या है कि जब हमारे शरीर में या फिर हमारे शरीर की रक्षा करने के लिए बनाए गए प्रतिरक्षी एंटीबॉडी सीधे ही शरीर को दिए जाते हैं, यानी कि कोई भी एंटीबॉडी अगर हमारे बॉडी शरीर के लिए बनाया गया है किसी भी रोगाणु के अगेंस्ट उसको नष्ट करने के लिए, अगर वो डायरेक्ट हमें दिया जाए तो उसको बोलते हैं निष्क्रिय प्रतिरक्षा तंत्र। जैसे कि दुग्ध स्रवण होता है, यानी कि जब ऐसा होता है कि जब माता को जो सबसे पहले दूध पिलाते हैं बच्चे को, नवजात शिशु को जो माँ का दूध श्रवण कराते हैं, तो वो कुछ येलो येलो होता है, यानी कि उसमें कुछ ऐसे एंटीबॉडी होते हैं, कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं उसमें जो उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं नवजात शिशु के लिए। तो वो एंटीबॉडी आपको पता है आईजीए होती है माता के दूध में, तो ये एंटीबॉडी बच्चे के लिए ज़रूरी होती है जो कि बाहर से नहीं मिल सकती। तो उसी तरीके से यानी कि जैसे कि दुग्ध स्रवण के शुरुआती समय में दूध में उपस्थित पीले पदार्थ जिसे क्लोस्ट्रम कहते हैं, पीयूष कहते हैं, में एंटीबॉडी आईजीए उपस्थित होती है और वो शिशु को दी जाती है रोगों से लड़ने के लिए।
अब आता है प्रतिरक्षीकरण या टीकाकरण, यानी कि इम्यूनाइजेशन और वैक्सीनेशन। वैक्सीनेशन तो आपको पता ही है कि किसी भी रोग को नष्ट करने के लिए उसके टीके लगाना, यानी कि हमारी बॉडी में कोई रोग ना घुसे उसके लिए टीकाकरण होता है। हर चीज़ का वैक्सीनेशन होता है, पोलियो का वैक्सीनेशन होता है, छोटे नवजात शिशु को पोलियो का वैक्सीनेशन लगाते हैं। और कोरोना की वैक्सीन के बारे में बात चली रही है तो वैक्सीन तो आपको बताने की ज़रूरत ही नहीं कि वैक्सीन क्या होती है। तो वैक्सीन के बारे में जानते हैं कि वैक्सीन क्या होती है। तो टीकाकरण में रोगजनक को निष्क्रिय या दुर्बलीकृत अवस्था में शरीर में प्रवेश कराए जाते हैं। जो रोगजनक होते हैं वो निष्क्रिय दुर्बलीकृत अवस्था में शरीर में हमारे में प्रवेश कराए जाते हैं और इन प्रतिजनों के विरुद्ध शरीर में उत्पन्न एंटीबॉडी जो बनती है वो वास्तविक संक्रमण के दौरान रोगजनित कारकों को निष्क्रिय बना, यानी कि टीकाकरण में क्या होता है कि जो रोगजनक होते हैं वो निष्क्रिय और दुर्बलीकृत होते हैं, होते वही हैं लेकिन निर्जलीकरण निष्क्रिय और दुर्बलीकृत अवस्था में होते हैं वो, और उनको बॉडी में एंटर करा दिया जाता है इस रीज़न से कि इनके अगेंस्ट एंटीबॉडी बन जाएगी। अब जब उनके अगेंस्ट एंटीबॉडी बन जाती है और जब कोई मजबूत वाला रोगजनक हमारी बॉडी के अंदर घुसता है तो वो एंटीबॉडी हमारे शरीर में पहले से ही बन चुकी होती है तो वो उसको नष्ट कर देती है। फिर ये होता है टीकाकरण का काम। तो जो टीका स्मृति होती है, टीका स्मृति टी कोशिका व बी कोशिका भी बनाती है और ये क्या करती है कि प्रतिवर्ती प्रभावन होने पर रोगजनक को जल्दी से पहचान लेती है और एंटीबॉडी के भारी मात्रा उत्पन्न करके हमलावर को नष्ट कर देती है। यानी कि जो टी कोशिका और बी कोशिका होती हैं, ये जो हमारी बॉडी में अगर कोई रोगजनक पहुंच जाए तो उसको जल्दी से जल्दी ये पहचान लेंगी और पहचानने के बाद एंटीबॉडी बनाएंगी भारी मात्रा में और उसको नष्ट कर देंगी। ये काम होता है, ये होता है प्रतिरक्षीकरण या टीकाकरण, यानी कि किसी भी निष्क्रिय दुर्बलीकृत रोगजनक को बॉडी के अंदर एंटर कराना कि उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बन जाए। उसके बाद जब कोई वायरस बाहर से बॉडी में घुसता है तो वो क्या करती है, वो उसको नष्ट कर देती है, उसके अगेंस्ट ज़्यादा से ज़्यादा एंटीबॉडीज़ बनाकर। तो आज के टॉपिक में इतना ही, बाकी नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे हम अपना। अगर इस टॉपिक में अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया, आपके कुछ डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट्स में लिख के बता सकते हैं, वो मैं आपका क्लियर कर दूँगी।